नमस्कार दर्शकों, यूट्यूब के मेरे चैनल में आप सबका स्वागत है। आज मैं आपसे चर्चा करूँगी कन्या राशि का December 2018 का राशिफल, कि कन्या राशि वालों के लिए दिसंबर का महीना क्या लेके आया है। आइए सबसे पहले हम देखें कि कन्या राशि वालों के लिए ग्रह गोचर क्या बना हुआ है। कन्या राशि के दूसरे भाव में तुला राशि का शुक्र चल रहा है, तीसरे भाव में सूर्य बुध व गुरु की युति है, चौथे भाव में धनु के शनि बैठे हैं, मकर के केतु बैठे हैं पंचम भाव में, और छठे भाव में कुंभ राशि के मंगल बैठे हैं, और एकादश भाव में जो राहु बैठे हैं। ये तो है ग्रह गोचर कन्या राशि वालों का। अब अगर मैं आपको एक शब्दों में कहूँ कि कन्या राशि वालों का कैसा समय है, तो मैं कहूँगी कन्या राशि वालों का बहुत बढ़िया समय है। जो नौ अक्टूबर में ही बढ़िया था, नवंबर में ही बढ़िया था, अब दिसंबर में ही बढ़िया है। उसका रीजन क्या है कि आप देखिए कि कुंडली में जो मेन ग्रह होते हैं वो बहुत अच्छी पोजीशन पे चल रहे हैं। अगर हम इस बात को अनदेखा कर दें कि कन्या राशि वालों पर फोर्थ हाउस की ढैया चल रही है, तो इसके अलावा कन्या राशि वालों की लाइफ में अभी तक कोई प्रॉब्लम नहीं चल रही। फोर्थ हाउस की ढैया लगने से ये जरूर है कि वो थोड़ा अपने काम के समय में थोड़ा असहज महसूस कर रहे हैं, काम में वो उतनी गति महसूस नहीं कर रहे हैं, उनको काम में उतनी तेजी नहीं लग रही, तो उनको ऐसा लग रहा होगा वो मज़ा नहीं आ रहा जो आना चाहिए। पर अगर काम का छोड़ दिया जाए तो ओवरऑल धन के हिसाब से बहुत अच्छी पोजीशन बनी हुई है, कॉन्टैक्ट्स के हिसाब से बहुत अच्छी पोजीशन बनी हुई है, शत्रुओं पर विजय के हिसाब से बहुत अच्छी पोजीशन बनी हुई है, आकस्मिक धन लाभ की स्थिति बनी हुई है। यानी हर तरीके से दिसंबर का महीना कन्या राशि वालों के लिए बहुत बढ़िया निकलेगा। यानी ये कन्या राशि वाले जातक अगर दिसंबर के महीने में चाहें तो खूब घूमने जाएं, जितना घूमेंगे उसमें उतनी भाग्य वृद्धि होगी कि भाग्य आपको तीन तीन ग्रह देख रहे हैं। और ऐसे लोग जिनका कोई ऑनलाइन का काम है, जिसमें लोगों को उन लोगों से मिलना पड़ता है, लोगों से कांटेक्ट करना पड़ता है, उनके लिए काम का बहुत अच्छा समय आ गया है। ऐसे लोग जो अपने काम में यात्राएं करते हैं, यात्राओं में जाते हैं, उनकी यात्राओं से उनको लाभ की पूरी स्थिति बनी हुई है। आप किसी प्रिंट मीडिया से जुड़े हैं या किसी पत्रकार हैं या किसी आपको लेखन का कार्य करते हैं, साहित्यकार हैं, अभिनय करते हैं, तो आपका तीसरा भाव इतना सुदृढ़ बन के आ रहा है कि आपकी प्रतिभा निखर के आएगी, पराक्रम आपका बली रहेगा। धन भाव में आपका जो शुक्र बैठा है, जो उस बात का संकेत दे रहा है कि कुटुंब का पूरा सुख मिलेगा, पति पत्नी में आपसी अंडरस्टैंडिंग बढ़ेगी, घर में माता पिता से प्यार मिलेगा आपको, और धन धान्य की अच्छी स्थिति रहेगी। या हो सकता है आप किसी जगह इन्वेस्ट करने की भी सोच लें। ओवरऑल मंगल की पोजीशन ऐसी है कि आपके अगर कोई कोर्ट केसेस वगैरह चल रहे हैं तो उसके लिए मंगल की बहुत अच्छी पोजीशन है। यानी अगर मैं ये कहूँ कि कन्या राशि वालों को हर क्षेत्र में, चाहे कोर्ट केस में क्षेत्र में हो, चाहे शत्रुओं के मामले में, शत्रु भी उनका दिसंबर के माह में भी शत्रु कन्या राशि वालों का कुछ नहीं बिगाड़ पाएंगे। दिसंबर का महीना भी कन्या राशि वालों के लिए शत्रुओं पे भारी सिद्ध होगा। कन्या राशि वालों जो है अपने शत्रुओं पर पूरा काबिज कर लेंगे। अगर उनकी कोर्ट की केस, केस की डेट होती है तो उनको बहुत लाभ मिलने की स्थिति है। इस प्रकार अगर हम देखें तो कन्या राशि वालों के लिए हर तरीके से दिसंबर का महीना बहुत अच्छा आया है। ये तो दर्शकों मैंने बताया कि जिन दर्शकों की दशा सही चल रही है, और मेरे साथ ऐसे कुछ दर्शक भी जो कि कन्या राशि के होंगे, उस वीडियो को देख रहे होंगे, उनके मन में प्रश्न होगा कि मैम तो कह रही है कि दशा ऐसी चल रही है और काम ऐसा हो रहा है, पर हमारे तो काम नहीं हो रहे। तो मैं उनसे आग्रह करूंगी कि वो चाहें मेरा वीडियो देख रहे हैं तो नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करें, अपना बर्थ डिटेल दे दें, डेट ऑफ बर्थ, टाइम और प्लेस। मैं उनको कमेंट बॉक्स में ही जवाब दे के बताऊंगी कि इस समय वर्तमान में जो दिसंबर महीने में जो कन्या राशि का गोचर आया है वो आपकी कुंडली में किस आधार पर सही बैठेगा और आपको उसका कितना लाभ मिलेगा। आपको कोई भी प्रॉब्लम है, आपको कोई बाधा चल रही है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। मैं अपनी तरफ से पूरा जवाब देने की कोशिश करूंगी। जवाब देने में देर हो सकती है पर मैं हर एक को पूरा पूरा जवाब देने का प्रयास करती हूँ। ये तो दर्शकों, मैंने आपको वीडियो के बीच में एक बात बताई कि अगर आपके मन में विचार आता है, क्योंकि कई बार आदमी सोचता है कि नहीं ये तो हर चीज़ बढ़िया बताई जा रही है पर हमारे संग बढ़िया नहीं हो रहा है। इसका रीजन यह है क्योंकि शनि का प्रभाव होना बहुत आवश्यक होता है और शनि का प्रभाव मानेंगे कि कन्या राशि पर शनि का प्रभाव चल रहा है, जिसके कारण वो सब कुछ होते हुए भी, क्योंकि उनके पिछले साल उनकी गुरु की पोजीशन बहुत अच्छी गई है, पर उसके बावजूद भी उनको कुछ ऐसा लग रहा है कि जैसे काम में उनको उतना तो उनको उतना सम्मान मिल रहा है, उनको थोड़ा सा घुटन महसूस हो रही है, काम की ना उतनी गति महसूस हो रही है। अगर वो थोड़ा सा शनि का उपाय कर लें, शनि के उपाय के तौर पे अगर वो व्रत रखने में सक्षम है तो वो शनिवार का व्रत रख सकते हैं, बिना नमक का भोजन करें और शाम को सुंदरकांड का पाठ करें, शनि मंदिर जा सकते हैं, शनि संबंधित दान कर सकते हैं तेल आदि का। और अगर आपको लगता है आप व्रत नहीं कर सकते, आपकी हेल्थ इशू है, तो आप कम से कम ऐसा कर सकते हैं कि शनिवार और मंगलवार को आप सुंदरकांड भी सुन लें और कोई शनि का दान वगैरह कर दें तेल का, और शनि मंदिर जाके दर्शन कराएं तो भी आपको कोई लाभ की स्थिति बन सकती है कन्या राशि वाले जातकों को। और कन्या राशि के ऐसे जातक जिनकी नौकरी में कोई बहुत बड़ी प्रॉब्लम आ गई है, काम में बहुत बड़ी प्रॉब्लम आ गई है, तो वो ऐसा कर सकते हैं कि मंगलवार के मंगलवार जो है हनुमान जी को चोला चढ़ा सकते हैं। हनुमान जी को चोला चढ़ाने से उनकी शनि की समस्या का समाधान हो जाएगा, क्योंकि हनुमान जी की पूजा करने से शनि महाराज प्रसन्न होते हैं और उनके कामों की गति बढ़ जाएगी। इस प्रकार से हनुमान जी का चोला पर ध्यान रखें, किसी जाने माने व्यक्ति से बात करें और पूरे अपने सामने विधि विधान से चढ़वाएं, जिससे आपको पता रहे कि उसमें पूरी विधि फॉलो की गई है। खाली पैसे दे के वापस ना आए, अपने सामने चोला चढ़वाएं। जब चोला वहाँ उपस्थित हो तो उसको चोला को चढ़वा लें और उसके बाद जब चोला चढ़ जाए हनुमान जी के तो उसका सिंदूर लेके अपने माथे पर तिलक भी करें, तो आपको उसका चोले का पूरा फल मिलेगा। उसके बाद जो प्रसाद होगा वो सब बच्चों में बांट दें, तो ओवरऑल चोला चढ़ने की विधि पूरी होगी। तो कन्या राशि वालों को मैंने उपाय बताया कि अगर कन्या राशि वालों को कोई ढैया की प्रॉब्लम आ रही है तो इस उपाय से उनकी वो प्रॉब्लम सॉल्व हो सकती है। और ओवरऑल दिसंबर दिसंबर का महीना कन्या राशि वालों के लिए बहुत बढ़िया है। आप अगर टूर एंड ट्रैवलिंग का काम करते हैं, आपका ऑनलाइन बिजनेस है, बहुत अच्छी स्थिति बनी हुई है, आप यात्राओं पर जाइए, घूमिए, परिवार के साथ स्थिति बनी है। साथ ही आपके तीसरे भाव में जो गुरु आ गया है वो वैवाहिक संबंधों की भी संभावना बता रहा है। जिन लोगों की शादी तय होनी थी कन्या राशि के जातकों के, उनके लिए शादी के रिश्ते आ सकते हैं, शादी की बात आगे बढ़ सकती है। इस प्रकार ओवरऑल कन्या राशि का महीना चाहे शादी के लिए, विवाह के लिए, हर तरीके से ओवरऑल बहुत मौज मस्ती का महीना आया है। बस आपको अपने काम में, जगह में अगर कोई शनि के कारण प्रॉब्लम चल रही है तो आप उस शनि का थोड़ा सा उपाय कर लीजिए, तो आपका ओवरऑल बहुत समय अच्छा निकलेगा। इसके साथ ही दर्शकों मैं अपना वीडियो समाप्त कर रही हूँ। सदा मेरी आपसे प्रार्थना है कि अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया तो मेरे वीडियो को कृपया शेयर और लाइक कीजिए। साथ ही दर्शकों मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, जिससे जब भी मैं अपना वीडियो अपलोड करूं तो उसकी नोटिफिकेशन आप तक चले जाए। और साथ ही नोटिफिकेशन बेल को भी दबा दीजिए, आपको पता लगे कि मैंने अपना वीडियो अपलोड कर दिया और आप मेरे वीडियो को देख सकें। इसके साथ ही दर्शकों मैं अपना वीडियो समाप्त करती हूँ। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आए तो कृपया इसे शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। नमस्कार दर्शकों, जय माता दी।